Hello everyone, welcome back to my channel study with Deepa Saini. आज की जो आपकी क्लास है गाइस मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ठीक है। आज हम Economics का एक छोटा सा टॉपिक पढ़ेंगे, यानी आपकी Industry, उद्योग, उद्योग नीतियाँ और आपकी जो चिन्ह होते हैं, जो सिंबल होते हैं, उनको करेंगे। तो ये आपकी क्लास है छोटी सी पर मोस्ट इम्पोर्टेंट है। कई बार एग्जाम में इस-, इससे सीधे सीधे क्वेश्चंस आ जाते हैं, तो ध्यान से कर लेना, देख लेना वीडियो को, और अच्छी लगे तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब कर लो मेरे चैनल को। तो स्टार्ट करते हैं अपना आज का टॉपिक, और बिल्कुल छोटा सा टॉपिक है उद्योग।
टॉपिक आता है आपका उद्योग, Industry, उद्योग। आप पढ़ते हो ना एग मार्क का चिन्ह, होल मार्क का चिन्ह, ये सारे चिन्ह भी पढ़ेंगे इसी में ही। उद्योग, अगर प्रथम उद्योग नीति की बात की जाए तो कब आई थी प्रथम उद्योग नीति? जो प्रथम उद्योग नीति है, प्रथम उद्योग नीति, प्रथम उद्योग नीति कब आई थी ये? 1948 में। प्रथम उद्योग नीति कब आई थी? 1948 में, याद रखना। दूसरी उद्योग नीति कब आई? ये हमारी प्रथम थी, एग्जाम में सीधा आएगा। प्रथम उद्योग नीति कब आई? ये उद्योगों से रिलेटेड थी भाई, कि उद्योगों को कैसे उनको स्थापित किया जाए, उनकी जो ज़रूरत की चीज़ें कैसे पूरी हो। प्रथम उद्योग नीति 1948। दूसरी उद्योग नीति कब आई थी? 1956 में आई थी। 1956 में दूसरी उद्योग नीति आई थी। इस नीति को भारत का आर्थिक संविधान भी कहते हैं। दूसरी उद्योग नीति को भारत का आर्थिक संविधान भी कहते हैं, आर्थिक संविधान भी कहते हैं। 1956, कुछ समझ रहे हो ना? 1956, 1956 में कौन सी पंचवर्षीय योजना थी? दूसरी पंचवर्षीय योजना स्टार्ट हो गई थी 1956 में। दूसरी पंचवर्षीय योजना, योजना वाला चैप्टर करवाऊंगी। दूसरी पंचवर्षीय योजना अगर एग्जाम में ऐसे आए, दूसरी उद्योग नीति कौन सी पंचवर्षीय योजना में आई थी? तो दूसरी पंचवर्षीय योजना में आई थी 1956। 1951 से लेकर 55 तक आपकी पहली थी, 55 से फिर 60 तक दूसरी थी, तो ये 56 दूसरी में आता है। भारत का आर्थिक संविधान के नाम से भी जानी जाती है दूसरी उद्योग नीति। अब कुछ कंपनियों के नाम जो महारत्न कंपनियों के नाम से जानी जाती है, बिग लेवल पर भारत की महारत्न कंपनियां एग्जाम में पूछी जाती है भारत की महारत्न कंपनियों के बारे में। भारत की महारत्न कंपनियां जैसे भेल, भेल बी एच ई एल, इनकी फुल फॉर्म बहुत आती है भाई एग्जाम में। भेल की full form Bharat heavy electronic limited, Hindi में ही लिख रही हूँ, भारत हैवी इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड, ठीक है, Bharat heavy electronic limited. Next company की बात करें तो वो है आपकी IOC, IOC, Bharat I से इंडिया, ओ से तेल ऑयल, सी से कॉरपोरेशन, तो भारतीय तेल निगम, भारतीय तेल निगम, ठीक है। तीसरी है O N G C, O N G C, इनकी फुल फॉर्म बहुत आती है भाई। ओ एन जी सी तेल और एन से आ जाएगा आपका नेचुरल गैस यानी प्राकृतिक गैस निगम, कॉरपोरेशन बोल देते हैं निगम को इंग्लिश में। ओ एन जी सी तेल और प्राकृतिक गैस निगम। नेक्स्ट आपकी N T P C, N T P C, N से नेशनल यानी राष्ट्रीय, टेम्परेचर यानी ताप, राष्ट्रीय ताप, पी से आपकी विद्युत, पावर विद्युत, और सी से आपका कॉरपोरेशन यानी निगम, तो राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम। नेक्स्ट महारत्न कंपनी है GAIL, G A I L, GAIL. GAIL का जो फुल फॉर्म आएगी gas authority of India limited. Gas, G से गैस, ए से अथॉरिटी, अथॉरिटी ऑफ, आई से इंडिया, एल से लिमिटेड। गेल की फुल फॉर्म बहुत बार पूछी गई है, gas authority of India limited. Next हमारी आती है सेल, सेल भारतीय इस्पात, भारतीय इस्पात, भारतीय इस्पात प्राधिकरण लिमिटेड, भारतीय इस्पात प्राधिकरण लिमिटेड। और लास्ट आपकी आती है coal I N D I C, coal I N D I C, coal यानी कोयला इंडिया लिमिटेड, कोयला इंडिया लिमिटेड, ठीक है। भेल, ये आपकी भा-, भारत की सात क्या हैं, महारत्न कंपनियां हैं। BHEL B H E L Bharat heavy electronic limited, I O C Bharat तेल निगम वाली कंपनी है, ओ एन जी सी तेल और प्राकृतिक गैस निगम इन पर कंट्रोल रखती है, एन टी पी सी राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम पर कंट्रोल रखती है, G A I L GAIL gas authority of India के नाम से जानी जाती है, S A I L SAIL Bharatiya Ispat Pradhikaran limited के नाम से जानी जाती है, कोयल इंडक, कोयला इंडिया लिमिटेड के नाम से जानी जाती हैं। तो ये है आपकी भारत की सात महारत्न कंपनियाँ। इनके नाम आते हैं एग्जाम में, इनकी फुल फॉर्म आती हैं, तो इनकी फुल फॉर्म को अच्छी तरह कंप्लीट कर लेना, एग्जाम में बहुत पूछी जाई पूछी जाती है। अब हम पढ़ेंगे जो हमारे उद्योग है, जो हमारे प्रोडक्ट हैं। आपने देखा होगा किसी पर आईएसआई का होल मार्क होता है, किसी पर एक मार्क का होता है, तो किसी पर कोई होता है, तो किसी पर कोई होता है। तो सारे मार्क्स हम पढ़ेंगे। सबसे पहले पढ़ेंगे हम आईएसटी का चिन्ह। आईएसटी का चिन्ह, आईएसटी का चिन्ह सबसे पहले 1955 से ये काम में लाया जा रहा है। आईएसटी का चिन्ह कब से काम में लाया जा रहा है, यानी कब से यूज किया जा रहा है? 1955 में। और किस प्रोडक्ट पर होता है ये आईएसटी का चिन्ह? इंडस्ट्रियल, इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट पर होता है, जो हमारे उद्योगों से निर्मित वस्तुएं होती हैं उन पर होता है ये। और ये चिन्ह कुछ कुछ कैसा होता है भाई आपका, देखो ऐसा होता है ये, ये तो आपका एस बन गया, और इधर यहाँ पे छोटा सा एक ऐसे होता है, एक ऐसे होता है। तो ये होता है आपका आईएसटी का चिन्ह। ये आपका इंडस्ट्रियल प्रोडक्टों पर होता है। 1955 से इस चिन्ह को काम में लाया जा रहा, लाया जा रहा है। तो ये है आपका आईएसटी का चिन्ह, ठीक है। आईएसटी के बारे में तो आपको जानते भी होंगे। नेक्स्ट है आपका B I S hallmarks, B I S hallmark, ये भी आपका चिन्ह है, होल मार्क है। ये आपका भारत मानक ब्यूरो द्वारा यूज किया जा रहा है। भारत, इसकी फुल फॉर्म भी यही है, भारत मानक ब्यूरो, भारत मानक bureau, B I S hallmark. इसका जो चिन्ह है कुछ कुछ ऐसा होता है। कई बार क्या है ना, एग्जामिनर का कोई भरोसा नहीं, वो चिन्ह ही डाल दे कि बस बताओ भाई ये कौन सा चिन्ह है। आजकल तो वैसे भी एग्जाम वो अच्छे लेवल के पुट करता है। तो ऐसे करके इन दोनों को आपस में फिर मिला हुआ भी होते हैं ये, ऐसे ऐसे, और यहाँ पर एक डॉट भी होती है बीच में ऐसे। तो कुछ ऐसा चिन्ह होता है बी I S hallmark का। ये चिन्ह आपका सोने और चांदी के जो आभूषण होते हैं ना भाई, जो ज्वेलरी होती है, जो आभूषण होते हैं, उन पर होता है ये चिन्ह। याद रखना, सोने और चांदी के आभूषणों पर बी I S hallmark का चिन्ह होता है, ठीक है। बी I S hallmark सोने और चांदी के आभूषणों पर ये चिन्ह पाया जाता है। नेक्स्ट हम अपना करेंगे एक मार्क, एक मार्क का चिन्ह। एक मार्क चिन्ह आप जानते होंगे ना, एक मार्क, लिखा हुआ भी होता है एक मार्क चिन्ह। ये आपका किस पर होता है? कृषि उत्पादों पर। किस पर होता है? कृषि उत्पादों पर होता है। कृषि से संबंधित कोई प्रोडक्ट है, कोई खाद है, कोई उर्वरक है, तो उन पर होता है एक मार्क, सीधा लिखा हुआ होता है एक मार्क, ठीक है, पूरे बड़े बड़े अक्षरों में एक मार्क चिन्ह। 1986 से 1986 से एक मार्क चिन्ह को यूज में लाया जा रहा है 1986 से। नेक्स्ट है हमारा F P O. F P O, F P O आपका क्या है? Fruit product order. Full form की बात करें, एफ से फ्रूट, पी से प्रोडक्ट, ओ से ऑर्डर, फ्रूट प्रोडक्ट ऑर्डर। जो आपके फ्रूट से रिलेटेड प्रोडक्ट होते हैं, जो फल होते हैं, उन पर ये चिन्ह लगा हुआ होता है। प्रोडक्टों पर कुछ ऐसा होके एफ पी ओ लिखा होता है, बीच में एफ पी ओ लिखा होता है और यहाँ पर से कुछ ऐसा होता है ये, और इसमें सारे आपके भरा हुआ होता है ये ऐसे कलर का, ठीक है। तो, तो कुछ इसी तरह का ये होता है आपका F P O, fruit product order. समझ गए ना? आपके जो फल होते हैं या फलों से रिलेटेड जो प्रोडक्ट होते हैं उन पर ये चिन्ह होता है फ्रूट प्रोडक्ट ऑर्डर। लास्ट आता है आपका eco mark. Eco mark, eco mark आपका जो इको फ्रेंडली प्रोडक्ट होते हैं ना, इको फ्रेंडली, इको फ्रेंडली जो प्रोडक्ट होते हैं उन पर होता है आपका इको मार्क, ठीक है। इको फ्रेंडली प्रोडक्ट्स पर होता है इको मार्क का चिन्ह। हमारे पर्यावरण को नुकसान ना हो, ऐसे लिखा होता है इको मार्क, तो हमारे पर्यावरण को नुकसान ना हो, उसको जो गैसें हैं या जो हानिकारक प्रोडक्ट है उनसे बचाने के लिए उन पर जो इको फ्रेंडली प्रोडक्ट होते हैं, जैसे अब आपको पता है गणेश जी की जो मूर्तियाँ विसर्जित होती है काफ़ी भारी मात्रा में मुंबई में, तो जो अब मूर्तियाँ हैं वो भी इको मार्क्स, जो इको फ्रेंडली मूर्तियाँ आने लग गई हैं। तो इसी तरह के जो प्रोडक्ट होते हैं उन पर चिन्ह होता है ये इको मार्क। तो ये थे आपके कुछ चिन्ह, कुछ साइन लगा लो। I S T, I S T आपका इंडी, जो इन Industry होती है उनके प्रोडक्ट पर होता है आपका I S T का चिन्ह। उसके बाद हमने पढ़ा बी I S hallmark, ये आपका सोने और चांदी के जो आभूषण होते हैं उस पर होता है त्रिभुज की शेप का। तीसरा हमने पढ़ा एग मार्क। एग मार्क तो आपका सीधा का सीधा लिखा होता है, ये कृषि जो उत्पाद होते हैं, जो एग्रीकल्चर प्रोडक्ट होते हैं उन पर होता है आपका एग्रीकल्चर मार्क। और लास्ट हमने पढ़ा इको, एफ पी ओ भी पढ़ा था बीच में, एफ पी ओ यानी आपका फ्रूट प्रोडक्ट ऑर्डर, आपका जो एफ पी ओ है वो फलों पर या फलों से संबंधित जो प्रोडक्ट हैं उन पर होता है ये चिन्ह। और लास्ट हमने पढ़ा इको मार्क यानी इको फ्रेंडली मार्क, जो इको फ्रेंडली प्रोडक्ट होते हैं जिनसे हमारे इन्वायरमेंट को नुकसान नहीं होता है ऐसे प्रोडक्ट, तो उन पर लगा लिखा होता है इको मार्क चिन्ह, ठीक है। तो ये थे आपके कुछ चिन्ह, उद्योग नीति, प्रथम उद्योग नीति, दूसरी उद्योग नीति, तो ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई हैं।
हाँ तो भाई, कैसी लगी आपको वीडियो आज की? आई थिंक आपको पसंद आई होगी, अच्छी लगी होगी। तो अच्छी लगी है तो जल्दी से एक लाइक कर दो, शेयर कर दो वीडियो को अपने एजुकेशन ग्रुप में, अपने ग्रुप में, और सब्सक्राइब कर लो मेरे चैनल को। देखो बार बार बोलना अच्छा नहीं लगता, पर फीडबैक ही नहीं मिलेगा तब वीडियो बनाने का मन भी नहीं करता। तो ठीक है, एक फीडबैक मिल जाता है, कमेंट कर देना। तो thank you, thank you for watching this video. Okay, have a nice day.